तो गाइस मैं हूं ankit और आप देख रहे हैं Wrestling Fans Network. शुरू करते हैं गाइस अपनी बातों को हम लोग सबसे पहले Elimination Chamber 2024 के betting odds से। तो भाई चेंबर के betting odds निकल के सामने आ चुके हैं। वैसे मैंने आपको पहले भी बताया था, लेकिन अभी थोड़े ज़्यादा रिलायबल ऑड्स निकल के सामने आए because ये है बेट ऑनलाइन की तरफ से। तो WWE ने जो जो मैचेस अनाउंस करे उनके ऑड्स मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले गाइस हम लोग अपनी बातों को शुरू करेंगे तो अपने मेंस Elimination Chamber मैच से। अब यहाँ पे इस मैच के अंदर पार्टिसिपेंट्स है Drew McIntyre, Randy Orton, LA Knight, Logan Paul, Kevin Owens and Bobby Lashley. Winner की बात करेंगे तो ड्रू मैकिंटायर नंबर वन पे फेवरेट माइनस फोर हंड्रेड के ऑड्स के साथ एंड वो यहाँ पे इस मैच के अंदर विक्ट्री एंड करेंगे। Then है रैंडी ऑर्टन, उसके बाद LA Knight, then Logan Paul, then Kevin Owens and then है बॉबी लैशली। तो ये है मेंस Elimination Chamber के ऑड्स। इसके बाद अगर हम बात करें अगले मैच की तो ये है WWE undisputed tag team championship का मैच जो कि जजमेंट डे और Pete Dunne and Tyler Bate के बीच में होगा। एंड यहाँ पे ऑड्स एक्सट्रीमली फेवर कर रही है यहाँ पे जजमेंट डे को, माइनस टू थाउजेंड के ऑड्स है जजमेंट डे के लिए। तो वहीं Tyler Bate and Pete Dunne underdog हैं प्लस सेवन हंड्रेड की ऑड्स के साथ। अगले मैच की बात करेंगे तो यह है WWE women's world championship का मैच। यहाँ पे जो रिया रिप्ली है वो फेस करेंगी नाया जैक्स को, डिफेंड करेंगी world championship. And Rhea Ripley यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा फेवरेट है जो कि हम सबको पता है, काफ़ी प्रेडिक्टेबल है वाला मैच। माइनस फाइव थाउजेंड की ऑड्स है रिया रिप्ली के लिए। एंड वहीं दूसरी तरफ नाया जैक्स बहुत ही एक्सट्रीमली अंडरडॉग है, minus sorry I am sorry plus thousand के ऑड्स इनके लिए, माइनस फाइव थाउजेंड है रिया रिप्ली के लिए। तो यहाँ पे भाई अंतर देख रहे हो कितना अंतर है, मतलब भयंकर अंतर है। अगर गलती से यहाँ पे नाया जैक्स जीत जाती है एंड किसी ने पैसे लगाए होंगे तो वो हज़ारों के लाख बना लेगा भाई, बिलीव मी। <laughs> तो ये कभी करना नहीं भाई, ये कभी करना नहीं चाहिए, मैं सिर्फ वैसे मजाक में बता रहा हूँ आपको। बाकी अगर विमेंस Elimination Chamber की बात करेंगे हम लोग तो उसके ऑड्स बेट ऑनलाइन की तरफ से नहीं आए, लेकिन मैं आपको बता दूँ ऐसे कुछ छोटे मोटे साइट्स हैं तो उनका कहना है कि जो बेकी लिंच है वो फेवरेट है, जो कि हमको वैसे भी मालूम है कि बेकी लिंच इस मैच को जीतेंगी। एंड अभी के हिसाब से यही कुछ ऑड्स है। बाकी तो ग्रेसन वॉलर अफेक्ट है तो वहाँ पे क्या होगा हम सबको मालूम ही है। एंड ये कुछ है betting odds Elimination Chamber 2024 की। क्या आपको लगता है कि यही रिजल्ट्स होंगे या फिर कुछ टर्न ऑफ इवेंट्स हमें देखने को मिल सकता है betting odds के साथ भी? कमेंट करके आप लोग बताना जरूर से। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि है Jey Uso को लेकर। तो भाई आज Jey Uso ने एक बहुत ही ब्रूटल मैच रसल कर लिया gunther के अगेंस्ट। एंड हमको पता ही कि gunther के अगेंस्ट अगर आप जाओगे तो आपकी छाती लाल लाल हो जाएगी। तो gunther ने भाई भयंकर चॉप्स लगाए Jey Uso को। हालांकि Jey Uso ने भी स्पीयर्स लगाए, लेकिन यार Jey Uso का स्पीयर इतना वियर्ड लग रहा था, इतना वियर्ड लग रहा था। I think भाई Jey Uso से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग स्पीयर आप में से कोई लगा देगा। <laughs> तो भाई अभी के हिसाब से मैं तो यही कहूँगा कि Jey Uso को स्पीयर्स लगाने से रोको तो यार। बाकी gunther ने बहुत ही ब्रूटल चॉप्स लगाए Jey Uso को, जिसका अफेक्ट पड़ा है। एंड Jey Uso ने अपने battle scars शेयर करें इंस्टाग्राम स्टोरी पे। आप लोग देख सकते हो कि Jey Uso इंस्टा पे लगाते हैं ये अपनी स्टोरी, अपनी फोटो। एंड यहाँ पे अपनी छाती दिखा रहे होते हैं जो कि नींबू की तरह, नींबू नहीं, नींबू नहीं, नींबू कहाँ लाल होता है, जो कि बिल्कुल तरबूज की तरह, तरबूज भी लाल नहीं होता है, सेब की तरह लाल लाल हो रखा है यहाँ पे। तो आप देख सकते हो कि चॉप्स का क्या हाल होता है, चॉप्स से क्या हाल होता है। एंड Jey Uso के ये हैं battle scars जो कि gunther ने आज उनकी छाती पे निशान दिए हैं। वो तो मनाओ भाई कि कहीं ना कहीं gunther ने आसान कर दिया थोड़ा सा कि थोड़ा वो रहम खा गए, वरना ये कहीं फट फुट जाती। बहुत सारे लोगों की देखी मैंने कि भाई फट भी गई है, लाइक सेमस का देखा मैंने कि उनकी कहीं छाती फट फट जाती थी। Jey Uso का तो ये सब नहीं हुआ जो कि अच्छी बात है, वरना gunther कहीं पागल हो गए तो भाई WrestleMania फिर कम्पीट करना मुश्किल हो जाता है Jey Uso का। ये कुछ है battle scars Jey Uso के। एंड ये देखो भाई gunther से आपको रसल करने के बाद ये कुछ हसर झेलना पड़ता है। बाकी Jimmy Uso ने मैच कॉस्ट करा था Jey Uso को, तो अब Jimmy Uso ने मैच कॉस्ट करने के बाद वापस से रिएक्ट करा इस चीज़ के ऊपर। एक बैक स्टेज वीडियो WWE ने शेयर करी है Jimmy Uso की, जहां पे कि Jimmy Uso full on poke करने के मूड में लग रहे होते हैं एंड याद दिलाते हैं कि बड़ा भाई कौन है। किसको याद दिलाते हैं? तो भाई Jey Uso को याद दिलाते हैं। कहते हैं अपनी इस प्रोमो के अंदर, hey listen don't hate me, don't hate on me Uce, यहाँ पे कहते हैं Jey Uso को, one message loud and clear, no matter how big you get, I am always your big brother. तो यहाँ पे कहना है Jimmy Uso का कि भाई भाई सुन, ध्यान से बात सुन, एक मैसेज बिल्कुल लाउड एंड क्लियर, मैं ये बात बता दूं कि तू कितना भी बड़ा हो जाए, हालांकि ये बात इन्होंने मंडे नाइट रॉ के अंदर भी कही थी, कहते हैं कि कितने भी बड़े हो जाओ, कितना भी बड़ा मेगास्टार हो जाता हूँ, लेकिन ये मत भूलना कि मैं ही तेरा बड़ा भाई हूँ, यानी मैं हमेशा तेरा बड़ा भाई रहूँगा, यानी कि हमेशा मेरा हाथ तेरे ऊपर ही रहेगा, हाथ इन सेंस ऑफ पिटाई वाला हाथ भी और एहसान वाला हाथ भी। तो ये कुछ कहना है Jimmy Uso का। तो Jimmy Uso कुछ ये रिएक्ट करते हैं। अब फ्यूड तो देखो वैसे भी काफ़ी पर्सनल थी ये पहले से, अभी और पर्सनल हो गया, WrestleMania ही अगला पीएलई है Elimination Chamber के बाद, तो WWE फुल फोर्स में इसको पुश करेगी इस फ्यूड को। देखना होगा कि आगे किस किस तरीके के हमें नए लेयर्स देखने को मिलते हैं इस फ्यूड के अंदर। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि gunther को लेकर। एंड हम सबको मालूम है कि अब gunther Brock का मैच तो होने से रहा। gunther ने खुद से भी कह दिया कि अब उन्हें नहीं लगता है कि होने वाला है, वरना अगर लेसनर की कंट्रोवर्सी नहीं हुई रहती तो ब्रॉक और gunther का मैच हमें देखने को मिलता है इस साल के WrestleMania में। अब ऐसे में मैं आपको बता दूं कि Chad Gable हो सकते हैं जो कि gunther को फेस करेंगे। अभी देखा ही होगा आपने आज के मंडे नाइट रॉ के अंदर हाव भाव से आपको पता चल गया होगा कि Chad Gable आने वाले हैं इंटर कॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप के लिए आगे, एंड WWE उनको WrestleMania में एक स्पॉट देगी। इवन वो ट्वीट करके भी कह रहे थे कल रात को कि वो जब काफ़ी सीरियस हो चुके हैं WrestleMania के लिए, तो ये कुछ कहा था Chad Gable ने। बाकी gunther भी कमेंट करते हैं Chad Gable के ऊपर कि क्या वो उन्हें फेस करना चाहेंगे WrestleMania में, ये बातें करी है gunther ने। अब gunther ने क्या कहा है वो मैं आपको बता देता हूँ। Chad Gable के बारे में बात करते हुए वो कुछ ये कहते हैं जो कि ऑलमोस्ट कंफर्म करता हूँ उनका मैच Chad Gable के साथ WrestleMania में। कहते हैं I honestly got to say he is not the only one, I guess that's just the life of a champion, that the bunch of guys want a piece of that. That being said, I think he is a phenomenal athlete, He is a great technician and the matches we had I think were phenomenal and the audience enjoyed them a lot. So if it should come to that for WrestleMania then yeah, I'm here for it. तो कहते हैं कि देखो भाई वो अकेला नहीं है जो मुझे चैलेंज करना चाहता है, एंड शायद चैंपियन की लाइफ ही ऐसी है कि दर्जनों लोग आपको चैलेंज करना चाहेंगे क्योंकि आप चैंपियन हो, सब आपसे लड़ना चाहेंगे, आपकी टाइटल लेना चाहेंगे। ये बोलने के साथ मैं ये भी बोलना चाहूँगा कि जो Chad Gable है वो एक फिनोमिनल एथलीट है, भयंकर एथलीट है। हमने कुछ बहुत कमाल के मैचेस दिए हैं, ऑडियंस ने अप्रिशिएट करा, काफ़ी मज़े लिए उस मैचेस के लोगों ने, काफ़ी इंजॉय करा लोगों ने, मज़े लिए हैं उस मैचेस से। तो यहाँ पे कुछ कहना है gunther का कि अगर ये चीज़ WrestleMania में मुझे करने को मिलेगी वापस से तो then yes I am here for it, यानी कि मैं उस चीज़ के लिए रेडी हूँ, तैयार हूँ। तो gunther ने अपनी तरफ से हरी झंडी दे दी है एंड अब वेट है तो सिर्फ Chad Gable का कि कब वो स्टेप अप करते हैं gunther के अगेंस्ट, जो कि बस आपको अब कुछ ही वीक्स के अंदर देखने को मिलेगा। Gunther वर्सेस Chad Gable आपको ऑफिशियली बिल्ड होते हुए दिखेगा WrestleMania 40 के लिए।
आगे बढ़ते हैं गैस, बात करते हैं अपनी नेक्स्ट एंड फाइनल स्टोरी के बारे में, जो कि है WrestleMania में होने वाले वर्ल्ड हैवीवेट चैंपियनशिप मैच को लेके। अब Chad Gable versus Gunther तो उधर हो जाएगा भाई इंटर कॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप के लिए, इधर आपको देखने को मिलेगा मैकेंटायर वर्सेज रॉलिंस का मैच। मोस्ट लाइकली ये 90% कंफर्म है, ये होगा ही होगा, मैकेंटायर तो मैच में होंगे ही होंगे, लेकिन साथ में ये मैच कन्वर्ट हो सकता है Triple Threat के अंदर, मैच के अंदर हो सकते हैं changes and Sami Zayn add किए जा सकते हैं। अगर आपको नहीं पता तो मैं आपको बता दूं कि जिस तरीके से WWE अभी चैड गेबल को ट्रीट कर रही है कि इसे चाहिए WrestleMania में अपॉर्चुनिटी, उसी तरीके से Sami Zayn को भी ट्रीट कर रही है। एंड आपने आज का शो देखा होगा तो आपको आइडिया लग भी गया होगा, एंड थोड़ा सोशल मीडिया पर आप एक्टिव होगे तो आपको मालूम होगा। तो ऐसे में जो Sami Zayn है उनको WrestleMania का स्पॉट मिलेगा। ये पिछले दो हफ्ते से हम लोग देख रहे हैं कि Sami Zayn को लेकर WWE ऐसे प्रोमोस दिखा रही है या फिर ऐसे सेगमेंट्स मैचेस में उनको डाल रही है जहाँ पे उन्हें हार झेलनी पड़ रही है, एंड Sami Zayn काफ़ी डिसअपॉइंटेड है खुद से, तो वो लड़ रहे हैं खुद से ही अपने WrestleMania अपॉर्चुनिटी के लिए। अब ऐसे में मैं आपको बता दूं कि काफ़ी अच्छे खासे चांसेस हैं कि जो Sami Zayn है वो वर्ल्ड हैवीवेट चैंपियनशिप मैच के अंदर जाएंगे, यानी कि Sami Zayn compete करेंगे रॉलिंस एंड मैकेंटायर के अगेंस्ट। एंड वैसे भी उनकी मैकेंटायर के अगेंस्ट फ्यूड है तो कहीं ना कहीं ये चीज़ ज़्यादा सेंस बनाएगी, लेकिन मैच मोस्ट लाइकली जीतेंगे तो वो जीतेंगे मैकेंटायर ही। एंड उसके बाद हो सकता है कि मैकेंटायर एंड Sami Zayn की पोस्ट WrestleMania आपको एक प्रॉपर टाइटल फ्यूड देखने को मिले, तो उसके चांसेस हैं। बाकी हाँ, अभी के हिसाब से Sami Zayn ऐड हो सकते हैं WrestleMania में होने वाले वर्ल्ड हैवीवेट चैंपियनशिप मैच के अंदर, जो कि अभी ऑफिशियल नहीं हुआ है, लेकिन वो होगा ही होगा मोस्ट लाइकली जब चेंबर मैकेंटायर जीत जाएंगे तो। एंड उसके बाद Sami Zayn अपना स्पॉट अर्न कर सकते हैं किसी और रास्ते से, एंड then वो चैलेंज कर सकते हैं इन दोनों को ही WrestleMania के अंदर, तो ये कुछ माना जा रहा है। तो अभी के हिसाब से Triple Threat मैच होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा हैं, देखना होगा क्या होता है क्या नहीं। एंड अगर ये चीज़ होगी भाई तो मुझे नहीं पता कि रॉलिंस की क्या हालत होने वाली है, क्योंकि वो टैग टीम मैच के लिए कम्पीट करने के लिए रूमर्ड हैं। एंड उसके बाद अगर ये Triple Threat मैच होगा तो भाई बहुत ही ब्रूटल बीटिंग उनको झेलनी पड़ेगी। तो अभी के हिसाब से कुछ रूमर्स एंड I hope आपको इन्फॉर्मेशन मिली वीडियो से। मिले तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, चैनल को फॉलो कर सकते हैं आप लोग मुझे इंस्टाग्राम एंड ट्विटर पर लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, ज्वाइन कर सकते हैं व्हाट्सएप चैनल को, उसके भी लिंक डिस्क्रिप्शन में। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट सॉफ्टवेयर काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो में।